लेबनान का हिजगुला इसराइल के लिए एक ऐसी मुसीबत बनता जा रहा है जो उसे निकलने के लिए तैयार बैठी है दरसल हिजगुला के हमलों से उत्री इसराइल में तबाही मची हुई है वहीं इसराइली फॉज हिजगुला को रोकने में पूरी तरहा से नाकाम साबित हुई है जिसकी वज़ा से गाजा में भी आईडियफ लगातार कमजोर होती जा रही है जिसका सीधा फाइदा हमास और हिजगुला को मिल रहा है जो इसराइली फॉज की कमर तोड़ने में लगे हुए है लेकिन इस सब के बीच एक ऐसा खुलासा हुआ है जो बेहद ही चौकाने वाला है और अगर पी-म नेतनियाहु ने जल्द ही कुछ नहीं किया तो हिजगुला उनके लिए एक ऐसा नासूर बन जाएगा जिसका इलाज करपाना इसराइल के लिए मुश्किल हो जाएगा दरसल इसराइल की सुरक्ष एजनसी शिन बेट ने कहा है कि लेबनान की तरफ से पिछले महीने रोजाना बायालिस रॉकेट और ड्रोन फायर किये गए है अगस्ट दो हजार चॉबिस में हिजबुला की ओर से इसराइल पर 1307 रोकेट फायर किये गए जुलाई दो हजार चॉबिस में इसराइल पर 1091 रोकेट फायर किये गए जुन दो हजार चॉबिस में ये आखड़ा आठ सो पचपन का था जबकि माई दो हजार चॉबिस में 744 और मार्च में 746 और फरवरी दो हजार चॉबिस में 534 और जन्वरी में हिजबुला ने 334 रोकेट और ड्रोन फायर किये है वहीं अकेले 25 अगस्ट दो हजार चॉबिस को हिजबुला ने अपने शीर्ष कमांडर फौज शुकर की हत्या के प्रतिशोद के पहले चरण के रूप में एक ही ऑपरेशन में इसराइल की ओर लगभग 340 रोकेट, मिसाइल और ड्रोन दागे थे वहीं हमलों के बीच हिजबुला ने उत्री इसराइल में फिर से कहराम मचाया है हिजबुला ने रामोट नफ्ताली बैरिक्स पर कई ड्रोन्स और ग्रेड रोकेट से हमला किया है और इस हमले के कुछ ही मिन्टो बाद हिजबुला के लड़ाकों ने अलसाहल बटालियन के कमांड हेडक्वाटर पर भी एक तगड़ा हमला कर दिया ये हमला बे थिल्लेल बैरिक्स में हुआ है इसके अलावा हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने या आरा बैरिक्स में वेस्टन ब्रिगेट तीन सो के नए हेडक्वाटर पर कई ड्रोन्स फायर किये हैं जिसमें इसराइली अधिकारियों और सैनिकों की पोजिशन्स को निशाना बनाया गया है इसके साथ ही अलतायहत हिल इलाके में भी जब इसराइली सैने के खटा हो रहे थे तो वहाँ पर हिजबुला ने रॉकेट हमलों की जड़ी लगा दी और इसके 15 मिन्टों के बाद करीब 4 बच कर 30 मिनट पर अलमलीक्या मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने कई राउंड गोला बार उद्दागा हिजबुला का कहना है कि उसने कबजे वाले कफार शौबा हिल्स में आईडियफ की रोईसतल अलाम साइट पर ताबर तोड रॉकेट हमले किये हैं और इसके आधे घंटे बाद यानी 6 बच कर 30 मिनट पर बिरकत रिशा साइट पर आईडियफ के जासुसी उपकर्णों को तबह कर दिया गया वहीं हनीता साइट पर हिजबुला के लडाकों ने जम कर गोल अबारूद बरसाया है बाद बल पर तोछ आप मुझंग बिरकत रॉके स्काल साइब।